Hi guys, Carry here from Kodemine. तो कैसे हैं आप लोग? तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कैसे आप लोग एक python developer बन सकते हो, और चाहे फिर आप आईटी बैकग्राउंड से हों, आपने आईटी के अंदर पढ़ाई की हो या ना की हो, तो स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कैसे आप python सीख सकते हो, कैसे उसके अंदर काम स्टार्ट कर सकते हो और कैसे आप एक अच्छी पेइंग जॉब हासिल कर सकते हो। अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूँ तो मुझे छः से सात साल का एक्सपीरियंस है आईटी के अंदर और मैं भी एक प्रोग्रामर हूँ। तो अपने कुछ एक्सपीरियंस के बेस पे और अपने जो इर्द गिर्द लोग हैं जो कि आईटी के अंदर कुछ दूसरी जॉब से स्विच हुए हैं, तो उनके एक्सपीरियंस, उनके नॉलेज के बेस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो उम्मीद करूँगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखना। बाद में हम लोग जो है python developer आप कैसे एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं, कितनी सैलरी होगी, कितने तरीके का काम आपको मिलेगा, ये सब हम वीडियो के एंड में बात ज़रूर करेंगे, राइट। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, कर लो ना यार।
Why, Dada? Why?
This is business.
आ, वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको डायरेक्ट पहुंच सकें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप समझते हैं कि python क्या है और कैसे हम इसमें काम कर सकते हैं। So let's start. सो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि python developer है क्या चीज़। सो python developer, जैसे कि आपको शायद पता होगा कि python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसके अंदर हम software, web applications, artificial intelligence, robotics इस तरह के काम कर सकते हैं। और python developer एक इंजीनियर जो कि python के अंदर कोड लिखता है, राइट, और हेल्प करता है पूरी टीम के अंदर ताकि हम जो है एक कंप्लीट सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर सके मार्केट के अंदर। तो ये एक मोटा माटा काम है python developer का, राइट। और स्टेप बाय स्टेप हम आगे समझते हैं कि भाई python इतना ज़्यादा बूम क्यों है मार्केट के अंदर। सो, सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि python ही क्यों और कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्यों नहीं। सो python बेसिकली इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि python हमें एक फ़ीचर देता है कि अगर आपको python आती है तो आप आईटी के लगभग हर एक आ, सेक्टर के अंदर जा सकते हैं। क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि python जो है डेवलपमेंट के अंदर, वेब डेवलपमेंट के अंदर, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के अंदर, इवन की मोबाइल ऐप्स की एपीआईज़ के अंदर, robotics, machine learning, data science, तो हर एक एरिया के अंदर python यूज़ होती है। तो अगर आपको अच्छी python की नॉलेज है तो आपके लिए जो करियर का स्कोप है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और साथ में python को लर्न करना काफ़ी ईजी है। अगर आपकी आईटी की बैकग्राउंड नहीं भी है तो भी आप ईजी python को रेडी कर सकते हैं। सो, सबसे बड़ा क्वेश्चन जो मैंने पहले ही क्लियर कर दिया कि आपको कोई स्पेसिफिक डिग्री चाहिए कि नहीं, तो इसका आंसर है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हाँ, अगर है आपके पास कंप्यूटर के रिलेटेड कोई ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन तो ये एक बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये मैंडेटरी बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास एक नॉर्मल ग्रेजुएशन है और आपको अच्छे से python आता है तो इसका कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। हाँ, कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जिनका कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं कि भैया हमें तो कंप्यूटर बैकग्राउंड का ही पर्सन चाहिए, लेकिन ऐसा नॉर्मली नहीं होता। अगर आपका python की skills देखी जाती हैं, अगर आप उसके अंदर बेटर हैं तो आपको ईजीली हायर किया जाएगा। सो क्वेश्चन जो कि ये था कि भाई python के लिए आपको किसी स्पेसिफिक डिग्री की ज़रूरत है या नहीं, तो आंसर है बिल्कुल नहीं। सो नेक्स्ट एक बड़ा क्वेश्चन है कि भैया मुझे कहाँ से python सीखना चाहिए, कहीं से कोई डिग्री करनी चाहिए python के अंदर या फिर कोई डिप्लोमा या कोर्स करना चाहिए ऑनलाइन। तो मैं आपको इसमें एक बात क्लियर कर दूं कि आप कहीं से भी सीखें, किसी बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट में, या आप यूट्यूब्स की वीडियो देख के सीखें और या किसी पर्सन टू पर्सन मेंटोर से सीखें, तो इससे कोई बड़ा फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में सिर्फ आपकी skills देखी जाएंगी, राइट। सो सर्टिफिकेट से इतना बड़ा फ़र्क पड़ता नहीं है अगर आप अपने करियर के बिगनिंग में हैं। हाँ, बाद में अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाता है, अगर आप डिफरेंट जैसे कि डेवऑप्स और किसी बड़े स्केल पे सर्टिफिकेशन करते हैं तो उसका आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया आपको बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या है python सीखने के लिए। तो पहले मैंने क्लियर कर दिया कि भाई डिग्री ज़रूरत नहीं है, कहीं से भी आप सीख सकते हैं। दूसरा पॉइंट ये था। और अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि भाई बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब प्री रिक्वेस्टिक क्या है। प्री रिक्वेस्टिक का मीन होता है कि भैया python सीखने से पहले आपको क्या आना चाहिए। तो python सीखने से पहले आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, क्योंकि आपने python करनी तो कंप्यूटर पे ही है, और अगर आपको कंप्यूटर ही नहीं चलाना आता तो कैसे आप प्रोग्रामिंग करेंगे। तो पहली बेसिक चीज़ है कि आपको एटलीस्ट कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, फाइल एडिट सेव डिलीट ऐसा कुछ आपको आना चाहिए बेसिक सा। सो ये इनफ है। और प्री रिक्वेस्ट के अंदर है कि अगर आपको बेसिक प्रोग्रामिंग की नॉलेज है, जैसे सी, सी प्लस प्लस जो बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, अगर, अ, अगर आप कंप्यूटर बैकग्राउंड से हैं या फिर और भी कोई ऐसे कोर्सेज होते हैं ग्रेजुएशन में जहाँ पे सी, सी प्लस प्लस सिखाई जाती है, तो अगर आपको बेसिक सी, सी प्लस प्लस की नॉलेज है तो आपके लिए python सीखना बहुत ही ईजी हो जाएगा। इवन जो आप है दो से तीन वीक के अंदर ईजिली सीख सकते हैं। तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहला कि आपको बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर तो आने चाहिए, लाइक कंप्यूटर ऑन करना, ऑफ करना, फाइल डिलीट करना, एडिट करना, इतना तो नॉर्मली खैर सबको ही आता है, ये मैंडेटरी है। तो सेकंड पॉइंट है कि अगर आपको सी, सी प्लस प्लस आती है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं आती तो दिल छोड़ने की बात नहीं है, आप सीख जाओगे, आप कर लोगे। तो ये तो है कुछ प्री रिक्वेस्ट की बात भैया कि python सीखने के लिए हमें यही ये चीज़ें चाहिए, राइट। और अभी python स्टार्ट कैसे करना है, तो कोई भी आप वेबसाइट पकड़ लो या फिर किसी मेंटर को पकड़ लो जो आपको python सिखा सके, तो आप बेसिक्स ऑफ python से शुरुआत करो। सिंटेक्स क्या होता है, कैसे आप जो हैं python को स्टार्ट कर सकते हैं, python को रन कैसे करते हैं, इंस्टॉल कैसे करते हैं, variables क्या होते हैं, राइट। सो बेसिक आपको कहीं से भी एक करिकुलम मिल जाएगा कि python के अंदर आपको क्या-क्या करना होता है। तो कोर python को आप अच्छे से उसकी प्रैक्टिस कीजिए, उसके प्रोग्राम रन कीजिए, try to make a different different program. और बहुत ही, आ, जो कॉम्प्लेक्स लॉजिक्स होते हैं स्टार्टिंग में नहीं बनेंगे आपसे, दैट्स ओके, बट आप ट्राई कीजिए, धीरे धीरे आपको जो है आपका जो हाथ काफ़ी खुलेगा प्रोग्रामिंग के अंदर और आप इजीली जो है कॉम्प्लेक्स लॉजिक भी बना पाएंगे, राइट। और एक आपको टिप यहाँ पे मैं दूंगा कि प्रोग्रामिंग यहाँ से होती है, कंप्यूटर तो सिर्फ हम लोग जो है एग्जीक्यूशन के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर आप बेसिक्स ऑफ python शुरू कर रहे हैं तो इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से पॉइंट्स पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। जैसे कि हो गया if conditions हो गया, loops हो गया, कंट्रोल स्टेटमेंट जैसे break एंड continue होगा, लिस्ट, टप्पल, Dictionary, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, इसके अलावा, अलावा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है OOPS का कंसेप्ट। मैं OOPS का कंसेप्ट रिपीट कर रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप फर्दर किसी भी फील्ड के अंदर python में काम करेंगे तो हर जगह OOPS यूज़ होगा और OOPS के बिना आप काम नहीं कर पाएंगे। तो classes, object, inheritance, abstraction, encapsulation, इसकी आपको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। अगर नहीं नॉलेज है तो पढ़िए। और भी जो पॉइंट्स आपको बेसिक्स ऑफ python के अंदर करने ज़रूरी हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दिए हैं, तो आप उसके अंदर जाइए, उसको नोट डाउन कीजिए, उसको ज़रूर पढ़िए, डेफिनेटली आपको बहुत सारा बेनिफिट होगा उससे। अच्छा, नेक्स्ट बात है कि अभी आपने python बेसिक्स कर लिया, आपका ऑब्जेक्ट एंड Classes भी अच्छे से आ गए, आप बहुत अच्छे से प्रोग्रामिंग कर पा रहे हो। अभी नेक्स्ट थिंग है कि भैया आगे क्या करें, राइट। सो आगे एक बहुत ही क्रूशियल पॉइंट है जहाँ पे आपने ये डिसीजन लेना है कि भैया अब मैंने किस फील्ड के अंदर जाना है, राइट। मैंने पहले ही बता दिया आपको कि python बहुत सारी फील्ड्स के अंदर यूज़ होता है, जैसे कि IoT, artificial intelligence, web development, right. तो मुझे वेब डेवलपमेंट का एक्सपीरियंस है तो मैं आपको जो है वेब डेवलपमेंट की एग्जांपल दूं कि ये एक्चुअली होगा तो python ही है हर जगह, लेकिन आपके वहाँ पे मॉड्यूल्स जो है वो चेंज होते जाएंगे। जैसे अगर वेब डेवलपमेंट है तो python के कुछ और फ्रेमवर्क्स और मॉड्यूल्स यूज़ होंगे, अगर आपके जो है आप डेटा साइंस कर रहे हो तो उसके लिए अलग मॉड्यूल्स यूज़ होंगे। तो इस हिसाब से अब आपने सेलेक्ट करना है कि आपने अब कौन सी फील्ड के अंदर जाना है। फॉर एग्जांपल कि अभी आप सेलेक्ट करते हो कि आपने वेब डेवलपमेंट के अंदर जाना है तो आपको जेंगो आना चाहिए, आपको जेंगो फ्लास्क आना चाहिए, जेंगो रेस्ट एपीआईज आनी चाहिए। तो ऐसे कुछ, आ, फ्रेमवर्क्स हैं जो कि आप जब डिसाइड कर लोगे कि भाई आप इस फील्ड के अंदर जाना चाहते हो, आप गूगल पे इजीली सर्च कर सकते हो कि कौन सी लाइब्रेरीज आपको पढ़नी पड़ेंगी। तो अगर वो सारा कुछ python के ही अंदर है, जस्ट python के अंदर बनी हुई लाइब्रेरी, आपने उसको यूज़ करना है, प्रैक्टिस करना है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अब कि python के बेसिक सीखने के बाद अब आपने फील्ड सेलेक्ट करना है कि भैया अब आपने कौन सी फील्ड के अंदर जाना है। हर एक फील्ड इक्वली ही इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि एक फील्ड दूसरे फील्ड से कहीं कम है, हर एक फील्ड इक्वली ही इंपॉर्टेंट है, इक्वली ही पेइंग है। बस आपकी skills के ऊपर मैटर करता है कि आपकी skills कितनी अच्छी है और आप कितने अच्छे से प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन python से कर सकते हैं, राइट। तो भैया अगला पॉइंट है कि आपने python के बेसिक्स भी सीख लिए, आपने ये डिसाइड भी कर लिया कौन सा फील्ड में जाना है और थोड़ा बहुत आपने उसके मॉड्यूल्स सीख भी लिए उस पर्टिकुलर फील्ड्स के। अब आगे क्वेश्चन रेज होता है कि भैया एक्सपीरियंस थोड़ा कैसे गेन करें, राइट। तो एक्सपीरियंस गेन करने के दो तीन तरीके मैं आपसे शेयर करता हूँ। पहला तरीका तो उनके लिए है कि जो कि फ्रेशर्स हैं, राइट।
और वो अभी फ्री बैठे हुए हैं, तो उनके लिए तो यही है कि भैया जितना ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई हो सकता है साथ साथ अप्लाई करते रहें, अपना पढ़ना भी मत छोड़िए, अप्लाई भी कीजिए और पढ़ते भी रहिए ताकि इंटरव्यू जब हो आपको कुछ भूले ना, आप इजीली आप वहाँ पे एक्सप्लेन कर सकें, राइट। तो स्टार्टिंग में अगर आप फ्रेशर हैं तो कोई भी आपसे डिटेल एक्सपेक्टेशन नहीं करेगा कि आप उनको काम करके दे दोगे, जस्ट वो बेसिक python के ही क्वेश्चन आपसे पूछेगा, थोड़ा बहुत आपको वो मॉड्यूल्स के रिलेटेड जो भी आप फील्ड सेलेक्ट की है उसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन वो दो चीज़ें देखेगा कि भैया आप कितने जल्दी लर्न कर सकते हो और आप एक team player, as a team player आप कितना बढ़िया हो सकते हो। तो ये दो तीन चीज़ मोटा मोटी वो देखते हैं। तो आप पढ़ाई मत छोड़िए, आप python के अंदर ज़रूर काम करते रहिए और साथ साथ आप अप्लाई भी करते रहिए। सो दूसरा चीज़ है, ये फ्रेशर भी यूज़ कर सकते हैं और जो कि किसी और फील्ड के अंदर अभी काम कर रहे हैं और आईटी के अंदर मूव करना चाहते हैं python सीख के, तो उनके लिए सजेशन ये है कि भैया आप अगर आपने सीख लिया है, थोड़ा बहुत आपको नॉलेज भी है, या आप कोई और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज करते थे और इसमें आना चाहते हैं या किसी और फील्ड के अंदर थे, तो आप अभी फ्रीलांसिंग काम करना शुरू कर दीजिए, राइट। कुछ फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आप जाइए, वहाँ पे अप्लाई कीजिए जॉब्स के लिए, या फिर एक ऑलरेडी एक जो कि अच्छा फ्रीलांसिंग का काम करता है उसको साथ आप उनको असिस्ट कीजिए, राइट, उनके साथ काम कीजिए और उनसे कहिए कि भैया मुझे थोड़ा काम दो और मैं फ्री में बहुत ही कम कॉस्ट में आपको करके दे सकता हूँ, उसके बदले में आप प्लीज़ मुझे थोड़ा बहुत गाइड कीजिए कि भैया ये काम, ये अगर प्रॉब्लम आई है तो ये मैं कैसे सॉर्ट आउट कर सकता हूँ। तो ऐसे आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस आपका गेन होगा, राइट। तो इंटरव्यू में आप बड़ा इजीली एक्सप्लेन कर पाएंगे बिकॉज आपने अभी काम किया हुआ है प्रोजेक्ट्स के ऊपर, लाइव प्रोजेक्ट्स के ऊपर, राइट। सो इस वे में आप जो है ईजिली जो है अपने एग्जिस्टिंग जॉब से python के अंदर स्विच कर पाएंगे। तो अभी आगे बात आती है कि भैया सैलरी कितने मिलेगी। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि हमने इतनी मेहनत की यही पॉइंट के लिए कि कितनी सैलरी एक python developer को मिलती है। तो अगर सैलरी की बात की जाए तो आईटी के अंदर सैलरी की कोई लिमिट नहीं होती, आपको सेम developer मिल जाएगा, दस हज़ार कमाने वाला ही वही developer आपको एक लाख, डेढ़ लाख, दस लाख तक का भी मंथली जो सैलरी उठाने वाले आपको developer मिल जाएंगे। तो डिफरेंस कहाँ पे पड़ता है? डिफरेंस पड़ता है कि आपकी skills कितनी अच्छी हैं, राइट, और आप कितना ईजिली इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं और कैसे आप जो है इफ़ेक्टिवली इंप्रेस कर सकते हैं इंटरव्यू को कि हाँ मुझे काम आता है, मैं आपकी कंपनी के लिए कितना एक बेनिफिशियल एसेट हो सकता हूँ। तो उस बेस पे आपकी सैलरी सेलेक्ट होती है, राइट। तो python के अंदर अगर मैं मिनिमम सैलरी की बात करूँ तो छोटे से छोटे शहर के अंदर भी आपको जो है दस से पंद्रह हज़ार की सैलरी ईजीली मिल जाएगी python में, राइट। और मैक्सिमम सैलरी के तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि कोई लिमिट नहीं है, तो जस्ट आप पढ़ाई पे फोकस कीजिए, हाँ skills के ऊपर फोकस कीजिए, सैलरी आपकी ऑटोमेटिकली इंक्रीज होती रहेगी, राइट। तो ये कुछ टिप्स और ट्रिक्स थे, ये कुछ स्टेप्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए python developer बनने के लिए, राइट। सो स्टिल अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताइए। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए ताकि जैसे ही हम यहाँ से वीडियो डालें आपको मोबाइल पे, आपके लैपटॉप पे नोटिफिकेशन मिल जाए। So thanks for watching, have a very good day.